हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें जब बेल आइकन दबाएं जी सर तु आमेशा रोता क्यों रहता है ने नहीं सर ऐसी कोई बात नहीं है चेहरा ही ऐसा है तेरा तेरा चेहरा तेरा चेहरा जब जब भी देखता हूं आमेशा लटका रुहान सर को क्या हो गया रुहान सर अब ठीक तो है रुहान सर अब ठीक तो है रुहान सर सर अब ठीक तो है रुहान सर क्या हो गया आपको सर रुहान सर मेरसी के इस्टाउ रोर्जर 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 अजित रोर्जर कि पाल अजित रोर्जर तुझ परखना, परोग तुझताँmist परोग चलब रफेन, आपना रभण हार हा, दोपाना फ्रूबन है। प्ठारे रहें कि जी हम पार देंगे होंए कि ये झाया बाइब और रहे हमें के वे समय देनrial देंका पर प्लेटा एक जब है मैंने कहाना चलो रोहान कहा है तुम उसकी फिकर मत करो रोहान जिन्दा है देखो रोहान ने मुझे याई ही बुलाया था तुम जाओ और जाके उनको बुला के लाओ तुम आओ तो सही तुम मुझे जब तक यह नही बताओगे कि रोहान कहा है मैं कहीं नहीं चाहूँगी रोहान ने तुम से मिलने से मना कर दिया है क्या? क्या बक्वास करें तुम? रोहान एसा कभी नहीं होल सकता रोहान हर दुसरे दिन एक नई गर्फ्रेंड धूमडी लेता है तुम्हारा मालिक है वो तमीज से बात करो समझे ये तमीज अमीज सब कड़े में फिको रोहान के डेड़ी राय पहादुर साहब तुम से मिलना चाहते है क्या? राय पहादुछी मुझसे मिलना चाहते है चलो चलो यहां रुको राय साब अभी आती होंगे यह तरवासर के नहीं खुल रहा? हेलो कोई है बाहर? रोहान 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 तुम हो इसके पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है इससे पहले भी कई लड़कियां रोहान रोहान कहते कहते बेहोश हो गई है उसके बाद कहा गई पता ही नहीं चला प्लीज मुझे घर जाने तो रोहान को भूल जाओ कौन है वहाँ, कौन है मैं रोहान को नहीं भूल सकती, प्यार करती हूं मैं उसे और शादी होने वाली है हमारी शादी और वो भी रोहान से यह, यह क्या है? इसे खोल के देख लो नहीं, नहीं मुझे रोहान से मिलना है और मुझे उसे आप भी मिलना है कोल के देख आप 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 वाच करो ने इसमें कल से तुमारी सुभान पे रोहान का नाम नहीं आना चाहिए आप तांग तोड़के रख दूँगा मैं तेरी शलने के लाइक नहीं रहेगी तिर कैसे मिले के रोहान से? आप मेरी तांगे तोड़ेंगे? तांगे भी और हाथ भी चिप चप पैसे लेकर यह से गाइब होजा वरना तेरी लाश पी नहीं मिलेगी और जब मैं रोहान को यही बताऊंगी कि उसके खुद के प्रता ने मुझे पांच करोर उपए देकर खरीदनी की कोशिश की है तो वो आपके बारे में क्या सूचे की? क्या कभी सोचा है आपने यह? रोहान तुम्हारे डाड़ी ने मुझे खरीदनी की कोशिश की है पांच करोर उपए दिया है उन्होंने मुझे बस यही कीमत लगाई तुम लोगोंने मेरे मुझे का बारे में डाड़ को तूने बताया ना मैंने ने बताया तूने नहीं बताया तो किस ने बताया? और यह तेरी पैंट में हर समय आख क्यू लगी रहती है बोल अगर तूने नहीं बताया तो डैट को कैसे पता चला मेशिका और बागी गल्स के बारे में सिर्फ मेरी वज़ा से रखा हुआ इस महल के अंदा है कान में कच्रा भर रहा है ना तो पेपर की बत्ती बना साफ कर और सुन यह जो राजकुमार बना घूम रहा है न तू? इस पैसे पे मेरा भी हक है मेरे नाना की जायदाद में मेरा भी हिस्सा है वो तो तुम बाप पेटों ने ऐसा चक्कर चला है कि मुझे मैनेजर बनाके रख दिया दुनिया का हर फटीचर आदमी यही कहता है कि वो चांदी के बरतन में खाता था हा हा मैं खाता था चांदी के बरतन में तुमने और तुम्हारे पाप राई बाहर दो ने ओर आदमे हैसा चक्कर चलाया सारे कि सारे पेपर गायब कर दिये यह बतना यह बतना प्लीज तुम तनिया को मत पता ना क्या है ना कि मैं इसे शादी करना वाला हूँ वह वाली शादी जो तुने निशा, रिशा, टेशा और मिशिका से कीदी वह वाली शादी एक एक बात बता तुने तानिया को मिशिका के बारे में तो नहीं बताया ना? बताया बताया कि इसी ने बताया मुझे संजीव ने ही बताया तुम्हारे और मिश्रिका के बारे में पता था मुझे इसकी तुम है सुना है पांच करोड लेकर गई वो पूरे पांच करोड दिया रहाद उन्हें बेहतर है के तुम भी समझ जाओ तुमने जो मेरी साथ किया है ना रोहान उसका बदला मैं तुमसे लेके रहोंगी उसका बारे में बेट पर गोली लगिए अरे हाथ गरह में है सर जिंदा है यह तो जिंदा लेक रहा है चोलो हॉस्पीटिल लेके चलो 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 उठाव इसको सर गोली चाती पर मारी है इंफॉर्म करना फ्रेडी जल्दी कमाल है आप लोग ने देखा नहीं आत्मी जिंदा था यहां पर सब हमें लगा मर गया है जल्दी यह उस्पीटिल पहुँच जाता तो शायद बच जाता अब पतानी क्या होगा पूर्वी यह सारी कॉफी इकट्टा कर लो और फ्रेंची कि लाब भीज तो राइबादु जी एक बात बताई कि यहां से किसी को आजते जाते हुए देखा तुम्हें यह पर कौन कौन गूली चला सकता है कुछ अंदाजा है आप लोगों को मैं तो खिचन में था साब खाना बना रहा था और जब सर गोली चलने के आवाज आई तो मैं आफिस में बै सर जैसे ही हमने गोली चलने की अवाज सुनी मैं और काका भाग के यहां पे आए और हमने देखा कि गोली चली एक और लाशे दो है न कमाल की बात अफिस का है तुमारा जी सर मेरा ओफिस राह साब के घर के बिल्कुल पास में है अच्छा तो तुरंदा गे थे तुम जी गोली चलने की आवाज सुनी तो मैं फॉरन आ गया था देखा तो राह साब खड़े थे और काका वहीं पे खड़े थे अच्छा गोली कहां से चली होगी एक बात बताईए ये आपका बेटा रुहान क्या उसका किसी के साथ कोई जगड़ा था किसी के साथ कोई दुश्मनी जी नहीं उसकी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी वो बहुत शरीव रणका था दूर दूर तक चच्छे थेंके बेटे के क्यों बदाब कर रहे हो तुम उसे सर नाम तो उनके बेटे का मशूरता लड़कियां घुमाने के लिए कित्ती लड़कियों को दोखा दिया है फिरहाल दो गलफिंड्स हैं इनकी एक का नान तानिया और दूसरी मिशिका साम हाँ यह रूहान के मॉबाइल पे किसी लड़की ने वीडियो भीज़ा है सर पांच करूर रुपए का रूहान तुम्हारे डैडी ने मुझे खरीदने की कोशिश की है पांच करूर रुपए दिये हैं उन्होंने मुझे बस यही कीमत लगाई तुम लोगों को मेरी मिशिका नाम है सर इसका ओ मिशिका रूहान के बाप को ब्लैकमेल किया तुम्हें पांच करूर रुपए निकाल लिए उससे स्क्यूस मी सर मैं राय बहादूर का थोबरा भी नहीं दिखना चाहती थी मैं तो वहाँ रुपान से मिलने गई थी अगर पांच करूर रुपए मिलने वाले थे तो पोड़ी देर के लिए थोबरा देखने में क्या हज है सर मुझे फोर्स किया था राय बहादूने मिलने के लिए मेरा खुद का एंजियो है सर और और मैं अग्रिकल्चर पी रिसोर्च करते है कल गाहा थी आप सतारा में आज सुभा ही वापस लोटी और अगर आप चाहे तो मेरा फोन चेक कर सकते हैं वो तो चेक करेंगे हम लोग किस को कॉल किया आपने और किस का फोन आया आपको सब देखेंगे ठीक है देखी शौक से देखी मेरा भी और राय बाहदूर का भी राय बाहदूर का उनका क्यों है दस दिन सिर्फ दस दिन में वो बिखारी बन सकता था बहुत जहर बाहा है तुम्हारे दिन में राय बाहदूर जी के लिए सू रोहान की मानी मरने से पहले एक बंग लिफाफा छोड़ा था और सब को पता है कि जैसे वो लिफाफा खुलेगा सारी जाइदार सारा पैसा रोहान के नाम हो जाएगा और राय बाहदू धन्धन गोपाल राय बाहदू तो रुवान के पिता है वैसे भी एसारी जाइदा उनी की है सर्ण सगा पिता नहीं सौतेला पिता हां मैं सौतेला हूँ और दुनिया में हर सौतेले बाप की ये कहानी है कि वो अपने बेटे-बेटें के लिए कुछ मी कर ले लेकित दुनिया हमेशा उसको शक्ती नदरों से दिखती है तो ये सच है कि आपका और रुहान का अप अर रोज किसी ना किसी बात को लेके पंगा होता रहता था पंगा तो हो गई रोज एक नई गर्फ्रेंड को लेकर साथ कुनता था मैं ले कितना संझाया कि अपनी नहीं तो कम से कम मेरी इजद का तो खायल करे लेकिन नहीं आपने तो पांच करोड रुपए दिये ना मिशीका को पांच करोड मैं बने उसे निप्टा दिया कौन जानता है कि कल वो सौ करोड मांगती ये बेपकुफ लड़का इतनी सी बात पे नहीं समझता था क्यार अब तो विचारा रहा ही नहीं वैसे आपके पास कोई गन है हाँ जरदी कई क्यों देखनी है कि वो चली है कि नहीं आपका मतलब है कि जी आपने सही समझा कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने खुद रुआन को मैं नहीं पेटा था वो मेरा क्यों मैं उसका सोते लबाप था तो क्या हूआ मैं प्यócर करताता उसको आप कहते मैंने अपनी बेटे का खोन कर दिया देखे हमने सिफ इतना कह के हमें वो गन दिखाई गन दिखाने का यही मतलब है ना आपका कि मैंने उसे यहां यही मतलब है कि लिए खान दिखाई यह का यहां यहां कि लॉकर मिराल के लॉक्ष खास निवत यह कर नहीं है अंश्यादध गोली चलीये इस गन को मैंने सालूं से हट नहीं लगाया तो फिर गोली कैसे चली यह गन अंतर चवर्ट में लखे थी गोली कैसे चलेगी चलीये इसमें से गन पावडर के बद्बू आ अपने आप नहीं चलिए आपने चलिए आपने चलाई है आपने चलाई है गोली चला के गन अंदर रख दे पानी के पास हम लोग बार बार पूछ रहे थे गोली चली तो चली कहां से वहां मुझ पे सील लगा के चुप-चाब खड़े हुए थे उड़ा दिया पने बेटे को में यह बढ़ दिया, क्यों? АрWi are came youiksi बढ़ बार वही rat लगा के बैटा हुआ है मैं क्यों मैं क्यों क्योंकि दस दिन के बादhadलादने लिपापा खुलने वाला है यह सारी अमीरी है न, चली जाएगी आज का राझा कल ख़तारी बंजाएगा इस्ति यह सुमने मा रहा है हाँ सालूंग साफ ठीक है साफ ओके आप राइबादुर साफ को भी लिए आते हैं ठीक है राइबादुर जी अगर डॉक्टर सालूंग के पता देते हैं कि रूहान के शरीर में जो गोली है वो इसी गन से चली है अब तो आज रात आपको जेल में मच्चर गिनने पड़ेंगे आज आपको मेरी बातों का सही सही जवाब देना पड़ेगा अरे पर बात तो बता आप लोगों ने जब देखा लाश लेटी ही थी लाश कब खड़ी होती है आज सर वो जाने भी दो यारो फिल्म उसमें लाश खड़ी थी बस रूहान खुद लेटा था या इसे लिटाया गया था सांगी यह तो चेतन ही जानता है पर चेतन इस वक्त हस्पिटल में बेहुष बड़ा है यहां जो खड़े है उन्हें मालू है है रूहान ने जब कोफी पीती तो क्या हुआ था तो बेटेको बश्स क्या हो रहा है कौफी है कौफी में शकर एक चीटिया है और चीटिया क्या गानी के लिए जारी शक्कर खाने के बाद क्या हो रहा है ये देखो ज़रा ये बस कौफी में कुछ ऐसा मिलाया गया था जिसे पीते ही रुखान लुड़क गया कौफी पीते ही रुखान लुड़क गया मतलब उसे पकाई ने चला कि किस ने गूली चला है और गोली भी कमाल की पांच इंच लंभी गोली पांच इंच लंभी गोली पांच इंच ये कौंशी गोली है डॉक्ट सर पहले तो कभी इस तरह के गोली के बारे में सुना भी नहीं था जरा गोली दिखा दिखा मुझे गोली तो नहीं तो फेके जा रहा है एक से फेक नहीं भावास, जो गाव है न ये पाँच एंच गहरा गाव है छेदय पर गोली नहीं है खीटवोंड है? नहीं खीटवूंड तो नहीं है तो भीर गोली कही कहा? नहींस पताँ? सरU गोली मेरी मेरिं हो बडिर से नहीं चली नहीं नहीं A.C.P. साब मैंने आपसे कहा थाना यह मेरा सौतल है बेटा जरूर है लेकिन मैंसे बहुत प्यार करता हूँ हो नाओ इसे जेतन ने मारा है पर उसे भी तो गोली लगी है लगी होने दीची है लेकिन गोली उसी ने मारी है सालों से हम लोगों के लिए उसके दिल में जहर बढ़ा हुआ है क्यों? रोहान ने शराबपी के गाड़ी चलाई और अपनी गाड़ी के निचे तीन लोगों को कुछल दिया था Oh My God लोहान, लोहान, तुम इसको लेकर जाओ, जब तक मैं अगा हूं तब तक किसी को फॉन मत करना जेतन, सार, डिखो अगर पोलिस पूछे ना कि गाड़ी को जला रहा था तो बता देना कि गाड़ी रोहन में तुम जला रहे थे, लेकिन देखो देखो देखो, प्लीज, मैं हूँ ना, मैं तुमारे बीबी बच्चों का, पूरी तरह से खयाल रखोंगा, उन्हें कोई भी कि गाड़ी हो के, अवे जोहन की जगे पर चेतन चेल चला गया, पीछे से चेतन का बच्चा, डेंगी फीबर से मर रहा रहा, बस, तब से उसने हम लों को कभी माफनी किया, जैतन के पाड़ी से गोली निकाल दी है, बीच-बीच में उसे होश आता है, लेकिन बच्चना करने इसे जरह बस एक मिट के लिए उससे बात कर सकते हैं जेतन जेतन रुवान को किसने मारा मालूम भी से तुम ने मारा उसे कोफी कोफी के हाथ से कोफी गिर गई जेतने कोफी कोफी एक अवाज आई शकुल के रुगान सेर्ड मेरा से कीशता हूँ उर्ण फिर इभाइब किसने किया था गोली किसे चला ही चैतन अग शार, जटन, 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 वाल जयता नहो नको देगादा सरीय रोहान यहां पर लेटा हुआ था जब उसे गूली लगे और गूली लगते हैं शरीर में से खुन तना दनबाब निकला होगा वोली तो सर उपर से ही चली होगी सर यहां पर तो कुछ भी नहीं है यह भी है उथार के ले गया होगा इस सब करने के लिए इतना टाइम मिला कैसे होगा उसे पटा पटके हां होगा और यहीं कहीं फेक भी दिया होगा अगर फेंक दिया है तो फिर पानी के अंदर ही झाल०्ण के पानी के पक्ताव फेंड मिला कोण टूनकित थीजे के सैज़ कोण थार यह होगाई कर देख ब LAUGHTER कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कुछेंग कुछेंग थलिए ठाला राट सरी के रहा है रहा है रहा है इस पांच इंच की कोली तो तो मतलब ये पाँच इंच की गोली इसके अंदर ऐसे फिट की गई थी और फिर रिमोट से गोली फायर की गई गोली उपर से आई सीदे रुभान के सीने में अब ये तीन लोग वहाँ पर थे तो हो सकता है तीन लोग कोई आसपासी थे Sanjeeel, Kaakai Ji और राय बहात्वर उन तीनों में से किसी ने गोली चलाई तीनों में से किसी ने गोली चलाकर जेतन का मूह ही बंद कर दिया तो 试ब कर जेतन ने देखा उन तीनों में से किसी को वो पाँच इंच की गोली चलाते हुए सर इंसनि मैं मुंभ पसाये सुम्हेんな आफिस में बठवा था और सर मैं किछन में था तुम किछन में थे किसी ने देखा था सर घर में कोई और थाए नहीं तो देखे काउन जब गोली की आवाज सुनी तो मैं किछन से बाहार भागा और मैंने देखा के राय बहादूर साहब बाहर से घर के अंदर आ रहे हैं क्या? राय बहादूर अंदर आ रहे थे? जी हाँ सब गोली चली बाहर और वो भागे अंदर मैंने उनको देखा कि वो अपनी जेब में कुछ छुपा रहे थे Deár अगर्डे mall Ma जिस गोली से चीतिन की मौथ हुई वह रायबादू के गन से चलिए मज kilowIVE पर तीन लोगों की उंगलों के निशान है एक सअ मस्ही गोली उंगलों के निशान ہے हाँ, हादूसरा? बाकी दो निशान किसके हैं या भी मालूम नहीं चला है जो लोग घर में हैं शायद उन लोग के उंगलियों के निशान होंगे हो गिसर, ठीक है, THANKS Sir हाँ राय बादूजी के गन पे तीन लोग के उंगलियों के निशान मिले हैं एक तो राय बादूजी का और बाकी दो किसका है प्रता नहीं चला है तो बेर बाकी दो तो यह प्रता नहीं चला हो आलिक हु और रोहान जैसा बेटा आप तो काम करना ही नहीं नहीं चाहिगी था आखर नौकरी फस्ता है ना जो नौकरी फस्ता है तुम्हारे माली के बेटे का खून वा और वो भी तुम लोगों के खर के पास समझें साव अगर वाप बेटे में आपस में जगड़ा हो तो उसमें मैं क्या करूँ देगर भाई जिस गन से गुली चली है उस पर जो होगियों के निशान है वो तुम्हारे किसी से होंगे ना सेर एक विशान तो रहा है बाहदर का है से पर हमारी क्यूं दे रहे हैं जाकि उसे पकड़िया सर वालों के से एक मिर्ट आएंगे प्लीज क्या हुआ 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 बस अब आए ख़्या हम थो बहुत बड़ी गल्ती का रहे हैं हमें तो राय बात उर को पकड़ ना चाहिए था ha जी सर वही तो मैं भी कह रहा हुआ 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 है सर लेकिन इज़त तो हमारी तूबी ना बड़ा इजद कर ठेके दारा दू? रहा? फटोड़ा बाल सब मेरे नाना और रोहान के नाना भाई थे मुझे वो सब कुछ मिला था वो जमीन वो जाय था सब कुछ लेकिन उस रोहान ने और इस सौतेने बाप ने मिला सब कुछ चिल लिया मैंने सोचा कि राय बाहदूर की गन से मैं रोहान को मार दूँगा और फिर गन वापस सेफ में रख दूँगा पिर पसेगा वो राय बाहद हो पता नहीं किस ते मेरे गन से गन चुरा के मादिया चेतन को मैं तो ऑफिस में बैठा था जिब गुली चलने की आवास आई मैं दोहर कर गया है और देखा वहार राय बाहदूर काका कड़े थे तुमारे गर में तो कोई हो रहा है नहीं जी नहीं सथ फिर सब मेरे एक फ्रेंड जाती है कौन फ्रेंड? मिशिका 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 यह संची बड़ा बदमाश आदमी है यही है जो मुझ पे डोड़े डाल रहा था इसे ही पता नहीं था कि मेरे पहले भी चार बॉइफ्रेंस रह चुके हैं इसने मुझे अपने घर बुलाया और जब अंदर चाय लिने गया तो बाइचांस मेरी नजर उसके गन पी चली गई मैंने सोचा कि उसी गन से रोहान को मारूँगी और फेर गन वापस उसी जगह रख दूँगी और तुमने वो गन उस दिन इसके घर से चुरानी हाँ हाँ और चब मैं रोहान को माने गई तो मैंने देखा कि माँ चेतन खड़ा था और रोहान लेटा हुआ था और मैंने फिर भी रोहान को गोली माने की कोशिश की पर पर गोली रोहान को नहीं चेतन को लग गई सो मैं डर गई थी इसलिए मैं मासे भाग गई और मैंने रस्ती में देखा कि काका और तानिया अपस में बाते कर रहे थे सुन लिया, अभीजी, दया ये काका जब गोली चली तब बाहर था तानिया से बात कर रहा था कौन गोली चला सकता है, कुछ अंदागा है, आप दो वो को है मैं तो किचन में था सब, खाना बना रहा था वारे वा काका हाँ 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 मैंने ये जान से मानने का प्लान बनाय था रुहाँ उनको वो मशीन इससे पाच इंच की गोली देली थी वो भी मैंने ये बन भाई थी जैसी मुझे पता चला कि रुहाँ मुझे भी दोका देने बादा है उसी दिन मैंने ठान लिया कि में आज के बादे कभी भी किसी लड़की के साथ में फोन ही होने दूने जो उसने मेरे साथ क्या वो मशीन किसने लगाई काका नुँँँँँँँद रोहान ने मेरी बेटी की जिन्दगी बरबाद कर दी शहरम के मारे वो दुनिया ही छोड़कर चली गई अस दिन काफी पी कर वो लेट गया और मैंने रिमोट से गोली चला दी वही मर गया थोके बाज बस आप लोगों के आने से पहले ही मैंने गोली और मशीन निकाल कर चिपाते थी काखा जी तुमारी बेटी के साथ जो कुछ भी हुआ बहुत गलत हुआ हमें दुख है उसका पर इसका मतलब ये नहीं कि अपनी बेटी की जान के बदले में तुम किसी और की जान लोगें तुमने और तानिया तुमने भी दोनोंने मिलकर एक बहुत बड़ा जुर्म किया है तुम दोनों को और मिशिगा को भी कानून कड़ी से कड़ी सवजा देगा है शायद आसी शायद बड़ा जाएड़ाओवरा जाओवरार है झाल को जावरावरा जान झाल